सरकारी विभागों में नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी करने वाले गैंग को क्राइम ब्रांच ने दबोच लिया है। गैंग बेरोजगारों को झांसा देने के लिए फर्जी प्रपत्र भी बनाकर देता था ताकि लोगों को शक ना हो। क्राइम ब्रांच ने गिरोह के छह सदस्यों को दबोच लिया है। पकड़े गए अभियुक्तों से पुलिस पूछताछ कर रही है। थाना चकेरी निवासी पीड़िता ने पुलिस को बताया कि स्वरूप नगर निवासी अंकुर वर्मा ने जुलाई दो हज़ार बीस में रेलवे में नौकरी लगवाने के नाम पर मुझसे चार लाख रुपए लिए थे। इसके बदले मुझे I D card और ज्वाइनिंग लेटर भी दिया था। साथ ही कहा था कि जब कोरोना खत्म हो जाएगा तो आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, लेकिन जब मैं नॉर्थ सेंट्रल रेलवे में ज्वाइन करने पहुंची तो सारा मामला फर्जी निकला। आपको बता दें कि डी सी पी क्राइम सलमान ताज पाटिल ने बताया कि ठगी करने वाला गिरोह आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, सचिवालय, रेलवे, सी बी आई, police, ordnance आदि विभागों में नौकरी लगवाने के नाम पर बेरोजगार युवाओं को अपने झांसे में लेता था और इसके लिए अलग अलग पद के लिए अलग अलग रेट तय कर रखे थे। चपरासी से लेकर अफसर तक तीन से दस लाख रुपए तक के रेट तय किए गए थे।
सर, क्राइम ब्रांच को किस तरह की सफलता मिली है, कितने लोग अभी तक गिरफ्तार हुए और कितने लोग शामिल हैं इसमें?
थाना चकेरी में एक एफ I R दर्ज हुई जिसमें एक पीड़ित महिला के साथ जॉब लगाने के नाम पर धोखा हुआ था। तो उस एफ I R को दर्ज करने के बाद जब पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू की क्राइम ब्रांच के सहयोग से, तो उसमें पता चला कि ये एक बहुत बड़ा रैकेट है जिसमें केंद्र सरकार के विभिन्न जितने कंपनीज़ हैं, जितने ऑर्गेनाइजेशंस हैं और जितने इंस्टीट्यूशंस हैं, इसके अलावा राज्य सरकार की विभिन्न संस्थाओं के लिए जॉब लगाने के नाम पर लोगों से धोखाधड़ी की जाती थी। इसमें पता चला कि लगभग अस्सी से नब्बे लोगों के पास से चार से छः लाख रुपए लेकर उनको फर्जी जॉब ऑफर लेटर दिया जाता था, उनका फर्जी मेडिकल फिटनेस के कराया जाता था और प्रमाण पत्र दिया जाता था फर्जी पुलिस वेरिफिकेशन के नाम पर, और उनसे जो फिजिकल फिटनेस की एग्ज़ाम है वो भी उनसे कंडक्ट कराई जाती थी किसी सरकारी एजेंसी के ग्राउंड पर ले जाकर, ताकि जो पैसा देने वाला व्यक्ति है उसको ये विश्वास हो जाए कि ये जेन्युइन लोग हैं और हमारा काम जेन्युइन तरीके से हो रहा है। इसमें बहुत सारे फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट्स मिले हैं जो इन्होंने गूगल इंटरनेट और गूगल के माध्यम से प्राप्त किए और उसको अपने अनुसार चेंज किया, उसकी फर्जी मोहर इन्होंने बनाई और उसको लोगों को दे करके धोखा दिया है। इसमें बहुत सारे लोग अदर स्टेट्स के हैं, ये दूर दराज के लोगों को टारगेट करते थे। इनके एजेंट विभिन्न ज़िलों में इन्होंने बनाए थे, पंजाब के, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक, कोलकाता के लोग जॉब लेने के लिए आते थे। इसके अलावा बिहार के बहुत सारे लोग हैं और कुछ यू पी के अन्य ज़िलों के भी लोग हैं जिनसे इन्होंने चार से छः लाख रुपए प्रत्येक व्यक्ति से लिए हैं। इसमें छः लोगों की गिरफ्तारी की गई है। अंकुर नाम का व्यक्ति इस ग्रुप का सरगना है। ये भी सूचना मिली है कि अंकुर के पैरेलली और भी कुछ लोग काम कर रहे हैं जो इस तरीके का लोगों को बेवकूफ़ बनाकर पैसा निकालने का काम करते हैं। उनकी भी जांच पड़ताल क्राइम ब्रांच और थाना चकेरी की पुलिस कर रही है। छह लोग अरेस्ट हैं, जिसमें दो लोग इंटरनेट कैफे चलाते थे, एक मीडिएटर का काम करता था जो फिजिकल फिटनेस और अन्य चीज़ों को, मेडिकल की चीज़ों को ऑर्गेनाइज करता था, और इनके पास से काफ़ी भारी मात्रा में हार्ड डिस्क में डेटा और जो प्रमाण इनके पास मिले हैं उसको कोर्ट में प्रस्तुत करके इन पर विधिक कार्रवाई की जा रही है।
सर, जो मेन अभियुक्त है वो कहाँ का रहने वाला है और बाकी अभियुक्तों से उसके संबंध कैसे हैं सर?
ये कानपुर के रहने वाला है अंकुर, जो मेन अभियुक्त है, और लोकल उसके जान पहचान के जो लोग थे जहां वो पहले काम करता था, इस तरीके से जो उसके संबंध बने उन लोगों को जो जिनको विश्वास पात्र में ले करके कुछ लोगों को उसने आ, महीने की नौकरी दे करके अपने पास रखा था, तो उनका इस तरीके से इस्तेमाल करता था और उन लोगों के माध्यम से ये मेन अभियुक्त है।
जी। जी। जी।
और लोकल उसके जान पहचान के जो लोग थे जहां वो पहले काम करता था, इस तरीके से जो उसके संबंध बने उन लोगों को जो जिनको विश्वास पात्र में ले करके कुछ लोगों को उसने आ, महीने की नौकरी दे करके अपने पास रखा था, तो उनका इस तरीके से इस्तेमाल करता था और उन लोगों के माध्यम से ये पूरे जो रैकेट है इसको चलाता था।
जी। तो सर, अंकुर ने क्या यहाँ पर कोई अलग घर ले रखा था या जहाँ वो रहता था या जहाँ अपना कार्यालय है उसका वहाँ से इस काम को अंजाम देता था?
ये लोगों को अपने घर पर या इस तरीके के कार्यालय पर नहीं ले जाते थे, बाहर के एजेंट से डायरेक्टली जहां पर उनको जॉब दिलाना है उस संस्थानों में उन जगहों पर ले जाकर उनको दिखाते थे ताकि उनको विश्वास आ जाए।
सर, अब तक कितने संस्थानों में इन्होंने फर्जी नौकरियां दी हैं?
मेरे पास लगभग छत्तीस अलग अलग इंस्टीट्यूशंस की मोहरें बरामद हुई हैं पुलिस को, और लगभग अस्सी से नब्बे लोगों को अलग अलग संस्थानों में ये लोग ऑफर किए हैं,
सर, अब तक कितने की ठगी हो चुकी है इसमें?
लगभग एक करोड़ रुपए की।
ठीक।